जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करेंगे यूजीसी नेट की। आखिर यूजीसी नेट में जो प्रथम पत्र में 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यह 10 यूनिट में विभाजित होता है, इनके सवाल प्रायः मैं छात्र और छात्राओं से देखता हूँ कि 20 से 25 से ज़्यादा नहीं बनता है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा मेहनत कर लेंगे, मात्र एक महीने सही दिशा में पढ़ लेंगे, तो आप भी प्रथम पत्र के लगभग 35 सवाल को आसानी से बना सकते हैं। जैसे साहित्य इतिहास को पढ़ने का एक तरीका होता है, एक रणनीति होता है, उसी तरह से प्रथम पत्र को भी पढ़ने का एक तरीका है, एक रणनीति है। आज उसी तरीके और रणनीति की चर्चा करेंगे और खास करके जो आईसीटी कंप्यूटर से पाँच सवाल पूछे जाते हैं, इस बार भी पाँचों के पाँचों सवाल नोट से आए थे। तो उन पाँच सवालों को कैसे हम टेक्निक से कोडिंग के थ्रू याद कर सकते हैं, उसी की चर्चा करेंगे। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों, जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, आज के क्लास में हमने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की चर्चा करना है हमें, और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होता है। एक सिंपल सी बात है, प्रोग्रामिंग भाषा जिसे कहते हैं, कंप्यूटर को इच्छा अनुसार कार्य करवाने का एक माध्यम है। प्रोग्रामिंग भाषा क्या है? एक ऐसी भाषा है जिसके थ्रू कंप्यूटर कार्य करता है, यानी कि कंप्यूटर को अपने इच्छा अनुसार हम कार्य करवाते हैं, कि कंप्यूटर को भाषा के माध्यम से ही कंप्यूटर काम करता है, उसे ही हम प्रोग्रामिंग भाषा कहते हैं। जैसे स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, प्रोग्रामिंग भाषा कंप्यूटर को निर्देश देने तथा इच्छा अनुसार कार्य करवाने का यह माध्यम है। यह एक कृत्रिम भाषा है जिसे कंप्यूटर को एक निश्चित क्रम अनुसार चलाने या करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अब सामान्य रूप से देखिएगा कि प्रोग्रामिंग भाषा जो है दो प्रकार का होता है। एक लो लेवल लैंग्वेज होता है जिसे हम निम्न स्तरीय भाषा कहते हैं, जैसा स्क्रीन पर देख रहे हैं। दूसरा हाई लेवल लैंग्वेज होता है जिसे उच्च स्तरीय भाषा हिंदी में हम कहते हैं। अब जो निम्न भा-, स्तरीय भाषा है और उच्च स्तरीय भाषा है, अब निम्न स्तरीय भाषा को भी दोस्तों याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि निम्न स्तरीय भाषा को भी हम दो भागों में बांटते हैं। पहला कंप्यूटर में मशीन भाषा होता है और दूसरा होता है असेंबली भाषा। प्रारंभिक दौर में जब कंप्यूटर का विकास हुआ था तो दो ही भाषा प्रयोग में आता था, एक निम्न लेवल लैंग्वेज और हाई लेवल लैंग्वेज।
और शुरुआत में जो है मशीन भाषा का ही प्रयोग होता था, निम्न लेवल लैंग्वेज का प्रयोग होता था, मशीन भाषा और असेंबली भाषा। धीरे धीरे जब कंप्यूटर का विकास हुआ तो धीरे धीरे प्रोग्रामर ने हाई लेवल लैंग्वेज को भी डेवलप किया, जिसे मैं कोडिंग के थ्रू आपको बताऊँगा। जैसा आगे आप देखते हैं कि जो अब हम सबसे पहले समझेंगे कि निम्न स्तरीय भाषा क्या है। अभी हमने चर्चा किया कि मशीनी भाषा जो है और असेंबली भाषा निम्न स्तरीय भाषा है। अब निम्न स्तरीय भाषा क्या है? जो मशीन भाषा है। दोस्तों, मशीन भाषा कंप्यूटर की एक आधारभूत भाषा है, जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। यह केवल ज़ीरो और वन दो अंकों से निर्मित अर्थात बाइनरी कोड में लिखी जाती है। तो इतना हमें ध्यान रखना कि जो मशीन भाषा है वो बाइनरी कोड ज़ीरो वन होता है बाइनरी कोड, वही बाइनरी कोड में लिखी जाती है। यह एकमात्र कंप्यूटर की भाषा है, प्रोग्रामिंग भाषा है जो कि कंप्यूटर द्वारा सीधे सीधे समझी जाती है। अब मशीनी भाषा के भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है ऑपरेशन कोड और एक होता है लोकेशन कोड। तो मशीनी भाषा क्या है, इतना याद रखिएगा कि जो बाइनरी कोड अर्थात ज़ीरो वन पे काम करता है उसे ही हम मशीनी भाषा कहते हैं। सिंपल है। अब आगे आते हैं, लेकिन अब समस्या है कि मशीनी भाषा जो है, मशीनी भाषा में प्रोग्राम लिखना कठिन हो गया एक प्रोग्रामर के लिए, क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रोग्रामर को संकेत याद करने पड़ते थे, चिन्ह याद करने पड़ते थे, और जब याद नहीं होता था तो मशीनी भाषा में गलती की संभावना बनी रहती थी। उसी गलती को दूर करने के लिए प्रोग्रामर ने कंप्यूटर में मशीनी भाषा की जगह एक नई भाषा का निर्माण किया और उसी नई भाषा को असेंबली भाषा कहा गया। उसे क्या कहा गया? असेंबली भाषा कहा गया। यानी मशीनी भाषा में प्रोग्राम लिखने में आने वाली कठिनाइयों को दूर करने के लिए ही असेंबली भाषा का निर्माण किया गया। अब असेंबली भाषा जो था दोस्तों, यहाँ बाइनरी कोड की जगह अक्षर या सिंबल का प्रयोग होने लगा। ये याद रखना कि जो मशीन भाषा था वो बाइनरी कोड में प्रयोग लिखा जाता था, वही जब असेंबली भाषा आया तो उसमें अक्षर या चिन्हों का प्रयोग होने लगा, जिसे सिंबल कहा जाता है। और साथ ही आप जानते ही होंगे कि जो असेंबली भाषा है न्यूमेटिक कोड में लिखा जाता था। न्यूमेटिक कोड जैसे कि शॉर्ट फॉर्म होता है, ट्रेन ट्रा, ट्रांसलेशन हो गया, ट्रांजेक्शन हो गया, सब्सट्रैक्शन, सब्जेक्ट, न्यूमेटिक कोड का यूज़ होता था। एक बार फिर से समझिएगा कि जो कंप्यूटर की जो प्रोग्रामिंग भाषा है, जहाँ से एक सवाल पूछा जाता है यूजीसी नेट, डीएसएसबी, केवीएस सब में, तो जो दो भाषा है मशीनी भाषा, यह दो प्रकार का होता है, एक लो लेवल लैंग्वेज, एक high level language. Low level language भी दो प्रकार के होता है, एक मशीन भाषा और असेंबली भाषा। मशीन भाषा जो है वो बाइनरी कोड ज़ीरो वन में लिखी जाती है, जबकि असेंबली भाषा मशीनी भाषा की कमियों को दूर करने के लिए तैयार किया गया और असेंबली भाषा जो है वो सिंबॉलिक कोड पर काम करती है, न्यूमेटिक कोड पर काम करती है, अक्षर चिन्ह का इसमें प्रयोग किया जाता है। तो दो, अब धीरे धीरे दोस्तों क्या हुआ कि मशीनी भाषा और असेंबली भाषा से आगे बढ़कर आधुनिक दौर में जब कंप्यूटर का विकास तीव्र गति से हुआ, तब जाकर के जो है हाई लेवल लैंग्वेज का डेवलपमेंट हुआ। तो आपके एग्जाम में प्रायः हाई लेवल लैंग्वेज से सवाल पूछ लेता है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो कि हाई लेवल लैंग्वेज पूछ लेता है एग्जाम, निम्नलिखित में से कौन हाई लेवल लैंग्वेज है या कौन नहीं है। तो प्रमुख हाई लेवल लैंग्वेज कंप्यूटर का जो है वो है Fortran, ALGOL, P L one, Pascal, BASIC, COBOL, COBOL, C, C plus plus, Java, COML, Prolog, RPG, C sharp, PHP, Ruby, Logo, Python, ये सब कंप्यूटर की जो है भाषा है। लेकिन इनको हम याद कैसे करेंगे? जैसे मैं कहता हूं, अगर आप साहित्य या इतिहास पढ़ते हो, फूक दोगे तो उड़ जाएगा। उसी तरह प्रथम पत्र भी दोस्तों आप फूक दोगे तो 35 क्वेश्चन बना के आ जाओगे, उड़ जाएगा। लेकिन शर्त है उसकी ट्रिक का, उसी ट्रिक का अभी मैं बात करूंगा। जैसे स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि इनको हम कोडिंग से कैसे याद करेंगे, ठीक है। इनको सिंपल है याद करेंगे कि, कि फोटोन जब हाई लेवल लैंग्वेज में पति पत्नी के बीच झगड़ा होता है, सिंपल कोड समझना, पति पत्नी के बीच झगड़ा होता है और पत्नी का सर फूट जाता है। पत्नी का सर क्या होता है दोस्तों? फूट जाता है, तो फूट से हो गया फोटोन, फार्मूला ट्रांसलेशन। पति पत्नी के बीच झगड़ा होता है और पत्नी का सर फूट जाता है, तो पत्नी क्या हो जाती है? अलग हो जाती है, तो हो गया अलगोल। पति पत्नी के बीच कोड ले लेना, झगड़ा होता है और पत्नी का सर फूट जाता है, तो फोटोन अब हो गई, वो अलग हो गई तो हो गया अलगोल। और कोट में पीएल डाली, पीएल डालते हैं ना, PL one, programming language one, तो कोड कर देंगे, पत्नी कोट में पीएल डाली, पीएल वन, पीएल डाल के कही कि वो मेरा पति जो है पास्कल है, रास्कल है, उसके साथ नहीं रहूंगी, मुझे बेसिक दिया जाए तभी मैं कबूल करूंगी।
फिर से समझना, पति पत्नी के बीच झगड़ा होता है, सर फूट जाता है तो हो गया फोटोन, और पत्नी जो है उससे अलग हो जाती है तो अलगोल। कोर्ट में पीएल डालकर कहती है कि यह पास्कल है, रास्कल है, मुझे बेसिक दिया जाए तभी कबूल करूँगी, तो कबूल हो गया, तभी कबूल करूँगी, नहीं तो लोगों को बुलाऊँगी। तो लोगों भी जो है लैंग्वेज है, नहीं तो लोगों को बुलाओगे। फिर दो पार्ट में कोडिंग है। फिर उनकी जो साली है सी, सी प्लस प्लस, और उसका नाम है कोमल। अब लड़के जिसने पत्नी का सर फोड़ा है उनकी साली का नाम है कोमल, जो सी, सी प्लस प्लस कोमल है। अब कोमल क्या कहती है? कोमल कहती है तुमने मेरी जीजी को मार कैसे दिया, मैं तुम पर प्रोलॉग करूँगी, आरपीजी करूँगी, तभी तुम्हारा दिमाग सी शार्प होगा। अब जो उनकी साली है सी, सी प्लस प्लस कोमल, वो कहती है कि मैं तुम पर प्रोलॉग करूँगी, आरपीजी करूँगी, तभी तुम्हारा जो है सी शार्प होगा, माइंड शार्प होगा, तभी मैं जाऊँगी, तभी मैं यहाँ से क्या करूँगी, जाऊँगी। उसके बाद भी नहीं मानोगे तो रूबी के साथ मिलकर तुम्हारा पीएचपी बजाऊँगी, रूबी के साथ मिलकर तुम्हारा पीएचपी बजाऊँगी और पाइथन की तरह, पाइथन की तरह यहीं बैठी रहूँगी। तो पाइथन भी एक लैंग्वेज है। अंतिम बार समझना, अपने पैर में कुल्हाड़ी खुद नहीं मारना है दोस्तों। प्रथम पत्र में भी आप 30-35 सवाल तो मिनिमम करके आ ही सकते हो, यानी आराम से कर सकते हो, शर्त है कि आपको आना चाहिए। एक बार फिर से समझना हाई लेवल लैंग्वेज कि पहला है फोटोन, यानी पति पत्नी में झगड़ा होता है, सर फूट जाता है तो फोटोन हो गया। फिर पत्नी अलग हो जाती है तो अलगोल हो गया। कोर्ट में पीएल डालती है तो पीएल वन हो गया। कोर्ट में कहती है वो पास्कल है, रास्कल है तो पास्कल हो गया। कोर्ट में कहती है कि वो मुझे बेसिक दे तो बेसिक हो गया, तभी मैं कबूल करूँगी तो कबूल हुआ, नहीं तो लोगों को बुलाऊँगी, लोगों हो गया। फिर उनकी साली आती है जो सी, सी प्लस प्लस है, नाम कोमल है, वो क्या कहती है कि तुम पर हम आरपीजी करूँगी, प्रोलॉग करूँगी, तभी तुम्हारा दिमाग शार्प होगा, मतलब सी शार्प होगा, तभी मैं जाऊँगी, नहीं तो रूबी के साथ मिलकर तुम्हारा पीएचपी बजाऊँगी। पीएचपी भी एक लैंग्वेज है, तुम्हारा पीएचपी बजाऊँगी और पाइथन सर्व की तरह यहीं बैठी रहूँगी, पाइथन सर्व की तरह यहीं बैठी रहूँगी। तो इस तरह दोस्तों संपूर्ण साहित्य को सेकंडों में आप टिप्स पर कर सकते हैं। उसी तरह प्रथम पत्र को भी आप सेकंडों में टिप्स पर कर सकते हैं। जैसे मैं साहित्य, संपूर्ण साहित्य को सेकंडों में कोडिंग से पढ़ाता हूँ, वैसे भी प्रथम पत्र को भी कोडिंग से पढ़ाता हूँ। और पूरे भारत का पहला कोचिंग सेंटर है जो रिजल्ट की भी स्टाम्प पेपर पर लिखित गारंटी देता हूँ।
और वन वीक का फ्री क्लास भी देता हूँ, तो आप क्लास लेकर देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।